राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र से ही हम।
आज भारत की महान कवयित्री और स्वतंत्रता सेनानी सुभद्रा कुमारी चौहान का 117वां जन्मदिन है। उनका जन्म उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में निहालपुर गांव में 1904 में हुआ था। सुभद्रा कुमारी चौहान के जन्मदिन पर गूगल ने अपने होम पेज पर खास डूडल बनाकर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। न्यूजीलैंड में रहने वाली कलाकार प्रभा माले द्वारा बनाए गए इस डूडल में सुभद्रा कुमार चौहान को साड़ी पहने और कागज कलम लिए हुए दिखाया गया है। सुभद्रा कुमारी चौहान की कविताओं में सुप्रसिद्ध कविताओं में से एक कविता थी, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। इसीलिए गूगल ने डूडल के एक तरफ पर कवित्री की प्रसिद्ध कविता झांसी की रानी का चित्रण है, जो कि हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं। तो वहीं दूसरी तरफ स्वतंत्रता सेनानियों की झलक दिखाई गई है। सुभद्रा कुमारी चौहान ने स्वतंत्रता संघर्ष में अपने योगदान के तहत क्रांतिकारी भाषण दिए और उनके कुल 88 कविताएं तथा 46 लघु कथाएं प्रकाशित हुई। उनकी पहली कविता केवल 9 साल की उम्र में ही प्रकाशित हो गई थी। उनकी कविताओं में मुख्य रूप से भारतीय महिलाओं और जातीय भेदभाव जैसी कठिनाइयों पर ध्यान केंद्रित रहता था।